हेलो एवरीवन वेल्कम टू प्रपनेशन आज हम 19 सेप्टेंबर के करेंट अफेर्स करेंगे तो चलिए फिर लेक्चर को स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन विस्टेट हैस अनॉंस दे फर्स्ट एवर सिनेमाटिक तूरिजम पॉलिसी किस राज ने पहली बार सिनेमाई परेटन नेती की गोशना की है तो वो राज जय है ऑप्शन सी गुजरात और ये अनॉंसमेंट वहां के मुख्य मंतरी भुपेंद्र भाई पतेल ने किया था और वही इस सिनेमाटिक टूरिजम पॉलिसी के तहत गुजरास सरकार और फिल्म इंडस्ट्री के बीच में एक हजार बीस करोड का M.O.U. साइन हुआ है और वही इस पॉलिसी के तहत गुजरात में जितने भी आइकॉनिक टूरिस्ट प्लेसेज है उनको फिल्म के लिए डेवलप किया जाएगा तो वो राज है ऑप्शन हर्याना तो यह दुनिया का सबसे बड़ा हडपा संस्कृति पे बना म्यूजियम इससे बनाए जाएगा हर्याना के राखी गड़ी में और यह शोकेस करेगा इंडस्ट वैली सिविलाइजेशन यानि सिंदु घटी सब्वेता का 5000 साल पुराना आर्टी फैक्ट्स को और जो राखी गड़ी है वो अर्याना के हिसार जिले में है जहां पे दो गाओं जिसमें पहला राखी खास तो दूसरा राखी शापूर तो यही दो गाओं से 1963 में खडपा सब्वेता के अवशेश मिले थे नागा लैंड के किस शहर में नागा मिर्चा महसब 2022 मनाए गया है तो वो मनाए गया है नागा लैंड के कोहिमा में और यहां पे आप फोटो में देख सकते हैं कि उस फेस्टिवल में जितने भी लोकल नागा मिर्चा गुरोर्स हैं वो लोग मंडी लगाते हैं अपने खेतों से मिर्चा लाके और वहां से होलसेलर या रिटेलर आगे खरीदते हैं और पूरे भारत में इसका सप्लाई देत और वहीं जो नागा मिर्चा है इसे GI टाग यानि की जियोग्राफिकल इंडिकेशन का टाग दिया गया था वर्ष 2008 में और वहीं कुल नागा लैंड से चार प्रोड़क्ट है जिसे GI टाग मिला है which of the following was named the best drama of the year at the 74th Emmy Awards तो इस 74th Emmy Awards में किसे सर्वस्रेश नाटक का पुरसकार मिला तो यह मिला option भी Succession को तो यह 74th या 74th Emmy Awards लॉस एंजलेस में हुआ और best drama के category में यह अवार्ड मिला Succession को वही limited या anthology series में lead actor का जो अवार्ड गया वो डोपसिक के Michael Keaton को गया वहीं कुछ और important winners है उसे भी देख लेते हैं जैसे की best comedy series का अवार्ड गया है टेड लासो को तो वहीं lead actor in drama के category में यह अवार्ड गया है squid game के ली जंग जाय को और यह बने है first Asian star to win Emmy Award और वहीं जो Emmy Award होता है वो अमेरिका का television award होता है वहीं lead actress in drama में यह अवार्ड गया है euphoria की zen दाया को zen दाया वहीं best actress in comedy series यह award गया है hacks series की gene smart को gene smart वहीं best limited और anthology series का award मिला है the white lotus को white lotus which edition of Japan India maritime exercise जिसे GMAX भी कहते है was hosted by the Indian Navy भारते नौ से ना दोहरा जापान भारत समूदरी अभ्यास के किस संस्करन की मेजबानी की गई तो यह GMAX का sixth edition था option D sixth edition तो इस छटे edition of GMAX exercise को host किया था Indian Navy ने और यह हुआ था Bay of Bengal में वहीं Indian Navy के तरफ से तीन स्वदेशी design और build वार्शिप ने participate किया था जिसमें पहला है शायदरी, दूसरा है कदमत, वहीं तीसरा है कावारती और यह GMAX का tenth anniversary था जो शुरू हुआ था वर्ष 2012 को और वहीं जापान साइड से इस exercise को lead कर रहे थे rear admiral Hirata Toshiyuki और वहीं भारत के तरफ से थे rear admiral Sanjay भला जी in which of the following exercise the Indian Navy is going to participate in Australia in September 2022 निम्न लिखित में से किस अभ्यास में भारते नौसेना सितंबर 2022 में ऑस्ट्रेला में भाग लेने जा रही है तो वो option है काकाडू exercise के लिए भाग लेने जा रही है option है काकाडू और यह जो exercise है 12 सितंबर को चालू हो गया है और यह पूरे दो हफते चलेगा वही इस exercise में पार्टिसिपेट करने के लिए भारत से INS सत्पूरा और PA time maritime patrol aircraft ऑस्ट्रेलिया के डार्विन पहुंच चुके है और इस exercise को host कर रहा है Royal Australian Navy और इस exercise में कुल 14 navies पार्टिसिपेट करेगी वही जो इस साल का theme था इस exercise काकडू का वो था partnership, leadership and friendship और वही पिछले महिने अगस को इंडियन एरफोर्स pitch black exercise में पार्टिसिपेट करने के लिए और इस टेलिया का दौरा किया था विच बैंक कोलाबरेटेड विद वारी एनर्जी इस लिमिटेड तो प्रोवाइड फाइनन्स फॉर सोलर प्रोजेक्ट सौर परियोजनाओं के लिए विद्प्रदान करने के लिए किस बैंक ने वारी एनर्जी इनिमिटेड के सांस सयोग किया तो बैंक है option D State Bank of India तो State Bank of India और वारी एनर्जी इस लिमिटेड जो कि भारत का सबसे बड़ा सोलर पीवी पैनल का मैनुफैक्ट्रर है वहीं जो वारी जो है वो इस एग्रिमेंट के तहट SBI की सूर्य शक्ती सोलर फाइनन्स स्कीम है उसके तहट ये फाइनन्स उठा सकता है अपने जितने भी सोलर प्रोजेक्ट है उसको पूरा करने के लिए इंडिया री इंटर्ड्यूस चीता स्रॉम नमीबिया टो विच नैशनल पार्क भारत ने चीता को नमीबिया से किस रास्ट उद्यान में फिर से लाया तो वो नैशनल पार्क है ऑप्शन भी कुनो नैशनल पार्क जो कुनो नैशनल पार्क है वो मध्य परदेश में है और ये इस्टैबलिश हुआ था 1981 को एज वाइड लाइफ सेंचुरी और फिर 2018 में जाके इसे नैशनल पार्क का स्टेटस मिला वहीं आपको पता होगा कि दो दिनों से सिर्फ न्यूज में चीता के ही कवरेज चल रहे हैं वहीं बात कर रहें इन चीतों की तो जो चीता है वो भारत से 1952 में पूरी तरीके से लुप्थ हो गया था इसलिए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने इन्हें नमीविया से लाके कुनो नैशनल पार्क में छोड़ दिया अंडर दा प्रोजेक्ट चीता और ये दुनिया का पहला इंटर कॉंटिनेंटल लार्ज वाइल्ड कार्णिवोर फ्रांस लोकेशन प्रोजेक्ट है भारतिय फास्ट मुविंग कंजियूमर गोड्स कंपनी पिंटोला का ब्रैंड अमेजजर किसे निउक्त किया गया तो निउक्त हुए हैं आप्शनली सुनील चेतरी ये भारतिय फुटबॉलर है सुनील चेतरी जी और इनके जीवन की 20 साल के कैरियर में ये इनका पहला कुलाबरेशन है किसी ब्रैंड के साहँ और वहीं जो ये ब्रैंड ने पिंटोला ये पीनट बटर बनाती है और ये ब्रैंड 2012 में लॉंच हुई थी American Express Banking Corporation India has appointed whom as its CEO and Country Manager American Express Banking Corporation India ने किसे अपना CEO और Country Manager निट किया है तो वो किया है option B Sanjay Khanna जी को तो ये जो question है वो आप सभी के लिए है आप इसका सही answer हमें नीचे comment करें और वहीं हमारा ये daily current affair का lecture का PDF आपको हमारे telegram channel prep nation मिल जाएगा जिसका link नीचे description में दिया गया है आप वहाँ पे जाके उसे free में download कर सकते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ में हमारे channel prep nation को subscribe करें